नमस्कार दोस्तों, स्वागत है एक बार फिर आपके अपने चैनल वी डबल आई सी में और सभी व्यूअर्स का, सब्सक्राइबर्स का एक बार फिर से शुभकामनाओं के साथ में हार्दिक हार्दिक अभिनंदन है, स्वागत है। दोस्तों, जो भी चैनल पर नए हैं और अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करते चलें। लेटेस्ट अपडेट लगातार आ रही हैं, कोई भी जानकारी मिस नहीं होना चाहिए और इसके लिए दोस्तों आप बेल आइकॉन पर प्रेस जरूर करते चलें और अधिक से अधिक वीडियो को शेयर करें, जिससे कि जो भी अभ्यर्थी रिलेटेड हैं उन तक की सभी जानकारियाँ पहुँच जाएँ और पसंद आता है वीडियो तो लाइक भी करते चलें। दोस्तों, जहां पर एक और ओबीसी के 27% का मामला हाई कोर्ट में लंबित है और 14% पर ही नियुक्ति दी गई है कुछ सब्जेक्ट में और काफ़ी कुछ ये सर्कुलेट भी हुआ है कि जो 13% होल्ड किया गया है उनको होल्ड ना किया जाए। जहां पर ओबीसी एक तरफ आरक्षण की लड़ाई लड़ रही है, वहीं पर 10% आरक्षण जिनको दिया गया है इकोनॉमिकली वीकर सेक्शन के अंतर्गत, जिसे हम शॉर्ट में ईडब्ल्यूएस के नाम से भी जानते हैं, और ये वो अभ्यर्थी होते हैं जो कि जनरल कैटेगरी के हैं, लेकिन आर्थिक स्थिति कमजोर होने की दशा में उनको ईडब्ल्यूएस में शामिल किया गया है कुछ नियमों के आधार पर, और उसके संबंध में काफी कुछ नियम है। हम यहाँ पर नियमों की बात नहीं करेंगे और यहाँ पर हम बात केवल ये करेंगे कि ईडब्ल्यूएस के 10% आरक्षण के अभ्यर्थियों का मानना है कि जो शिक्षक पात्रता परीक्षा वर्ग 1 और 2 है उसमें उनके साथ में अनियमितता बरती गई है और जो गजट में प्रावधान किया गया था आरक्षण से संबंधित, जैसा कि ओबीसी, एससी और एसटी को दिया गया है, उनको नहीं। और दोस्तों, जो अनियमितता की बात ये करते हैं ईडब्ल्यूएस वाले, तो उनका कहना है कि जिस प्रकार से ओबीसी को आरक्षण दिया गया और क्वालिफाइंग मार्क्स उनके 75 निर्धारित किए गए, जबकि हमें भी आरक्षण दिया गया है लेकिन हमारे मार्क्स तो 90 ही लिए गए हैं, और इसकी वजह से काफी अभ्यर्थी मुख्य रूप से वर्ग 1 में बाहर हो चुके हैं, क्योंकि वह 75 और 90 के बीच में मार्क्स लेकर के आए हैं। यदि उनके मार्क्स 75 क्वालिफाइंग कर दिए जाते तो जो 1500 पोस्ट की बात वो करते हैं कि खाली रह गई हैं, वह खाली नहीं रहती। और दोस्तों, यहीं से समस्या शुरू होती है। और दूसरी बात है उनकी कि जो आयु सीमा है वो भी उन्होंने नहीं रखी हुई है, उसको भी बढ़ाया जाए, उस लिमिट को भी बढ़ाया जाए, जिससे कि ओवर एज वाले कैंडिडेट्स हैं जो कि सिलेक्टेड पोजीशन में है तो उनको भी सिलेक्शन मिल सके। और सबसे बड़ी बात दोस्तों ये है कि करीबन 1500 पोस्ट जिन्हें कि ईडब्ल्यूएस यानी कि इकोनॉमिकली वीकर सेक्शन से फिल होना था वो नहीं हो पाई और वो खाली जा रही हैं, और उसको किस प्रकार से गवर्नमेंट नियमों के आधार पर फिल करेगी तो दोस्तों इसके बारे में हम बाद में इसको देखेंगे। लेकिन फिलहाल जो स्थिति बनी है कि मुख्यमंत्री तक अपनी खबर पहुंचाई है, हाईकोर्ट में भी इनका केस चला था लेकिन वहां पर भी किसी प्रकार की कोई सुनवाई उनकी नहीं हुई है। तो इसी के संबंध में एक बहुत ही महत्वपूर्ण जानकारी न्यूज़पेपर में आई है कि किस प्रकार से इसको हल किया जाएगा, किस प्रकार से संज्ञान लिया जाएगा और मुख्यमंत्री तक ये सूचना पहुंचाई गई है। तो आइए जानते हैं, थोड़ा डिटेल में चलते हैं इस न्यूज के अंदर।
देखिए दोस्तों, आपके सामने ये हरी भूमि न्यूज़पेपर की कटिंग है, छिंदवाड़ा से प्रकाशित, और इसमें है कि मुख्यमंत्री चौहान तक पहुँची गुहार, जल्द मिल सकता है गरीब सवर्णों को ईडब्ल्यूएस का पूर्णतः लाभ। ठीक है दोस्तों, यहाँ पर पूर्णतः लाभ की बात की गई है, जो मैंने आप लोगों को पॉइंट बताया उसके आधार पर। तो यहाँ पर है कि केंद्र सरकार द्वारा पूरे देश में गवर्नों को दिया गया आरक्षण ईडब्ल्यूएस 10 प्रतिशत लागू किया गया है, ये हम सभी जानते हैं। साथ ही ये आरक्षण मध्य प्रदेश में कमलनाथ सरकार के समय से ही लागू कर दिया गया था, परंतु दुर्भाग्यवश आरक्षण जैसा कि गजट में दिया गया है वैसा ना लागू होकर के अपूर्ण रूप से लागू किया गया है। तो दोस्तों, जो ओबीसी का आरक्षण था वो भी कमलनाथ के समय का है, ईडब्ल्यूएस भी कमलनाथ के समय का है, और कमलनाथ जी ने भी पत्र लिखे थे मुख्यमंत्री जी को, लेकिन उस पर कोई प्रतिक्रिया बाद में देखने को नहीं मिली। और इसमें आगे ये कहते हैं कि जो रियायतें हैं उनके साथ में ओबीसी के समतुल्य इसको लागू किया जाना चाहिए, परंतु सामान्य प्रशासन विभाग और पूर्व की सरकार की अनदेखी के कारण ये आरक्षण अपूर्ण रूप से लागू हुआ है, और जिसमें राजस्थान और उत्तराखंड की तरह ओबीसी के समान अंकों में और आयु सीमा में जो छूट की मांग की गई थी वो नहीं दी गई। दोस्तों, मैंने आप लोगों को वीडियो क्लिप के माध्यम से पहले भी एक बताया था कि राजस्थान में इसको लागू कर दिया गया है समानता के रूप में, लेकिन मध्य प्रदेश में अभी ऐसा नहीं है। यहाँ पर सामान्य अभ्यर्थी को जो अर्हता अंक हैं, जो क्वालिफाइंग मार्क्स हैं वो 90 हैं और ओबीसी के लिए 75 हैं और ईडब्ल्यूएस के लिए भी अर्हता अंक 90 ही हैं, जबकि ईडब्ल्यूएस अर्हता अंक या क्वालिफाइंग मार्क्स 75 ओबीसी की तरह ही होना चाहिए। इस प्रकार से दोस्तों ये अनियमितता की बात यहाँ पर करते हैं। अब ऐसा होने से दोस्तों परिणाम क्या हुआ कि जो शिक्षक भर्ती की परीक्षा हुई है 2018 से ये स्टार्ट हुई थी और 2021 में अभी तक ये चल रही है, तो वहाँ पर 1500 से ज्यादा पद ईडब्ल्यूएस संवर्ग के खाली रह गए हैं और आदिवासी विभाग की नियुक्तियाँ होना अभी बाकी हैं, हम सब जानते हैं। और इस आरक्षण को पूर्णतः लागू करने के लिए ईडब्ल्यूएस आरक्षण संघ के गरीब सवर्ण छात्र निरंतर नेताओं से गुहार लगा रहे हैं कि सरकार गरीब सवर्णों के कल्याण हेतु सहानुभूतिपूर्ण विचार करते हुए ईडब्ल्यूएस आरक्षण को पूर्णतः लागू करे। और दोस्तों, यदि ये लागू हो जाता है कि 75 से इनको मान्यता दी जाएगी तो निश्चित रूप से 1500 जो पोस्ट खाली रह गई हैं वह खाली नहीं रहेंगी और जो ईडब्ल्यूएस के अभ्यर्थी हैं वो ज्यादा से ज्यादा सिलेक्ट हो जाएँगे। और दोस्तों, यदि हम प्रयासों की बात करें तो इसी प्रयास के तहत इंदौर में उच्च शिक्षा मंत्री डॉक्टर मोहन यादव और मंदसौर विधायक यशपाल सिंह सिसोदिया से मुलाकात करके अपनी बातें, जो भी संघ के अभ्यर्थी थे, ईडब्ल्यूएस के कैंडिडेट थे सिलेक्टेड, उन्होंने अपनी बातें ये रखी और दोनों ही नेताओं ने समस्या के समाधान के लिए छात्रों को आश्वस्त किया है कि वे मुख्यमंत्री महोदय के समक्ष इस संपूर्ण मामले को रखते हुए छात्र हित में कार्य करेंगे। और वैसे भी मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान पहले ही बोल चुके हैं कि किसी भी प्रकार से जो है अनियमितता नहीं बरती जाएगी और साथ में ही जो गरीब सवर्ण है उनके साथ में अन्याय भी नहीं होने दिया जाएगा। और दोस्तों जो न्याय की इसी उम्मीद के साथ में जो लगातार गुहार लगा रहे हैं ईडब्ल्यूएस की कैंडिडेट, तो उनको इसमें कुछ ना कुछ लाभ जरूर मिलेगा। और दोस्तों हाईकोर्ट इसके बारे में संज्ञान इसलिए भी नहीं ले रहा है क्योंकि इसका जो मामला है वो केंद्र सरकार के तहत किया गया है और सुप्रीम कोर्ट में बहुत सारी याचिकाएं ईडब्ल्यूएस के विरुद्ध लगी हुई हैं, इसलिए हाईकोर्ट इसमें हाथ नहीं लगा रहा और उसका विचार है कि सुप्रीम कोर्ट करेगा इसके संबंध में जो भी फैसला उसको करना होगा। लेकिन यदि मुख्यमंत्री जी चाहें और मंत्रिमंडल चाहे तो जिस प्रकार से फटाफट ज्वाइनिंग कर दी गई है डीपीआई के द्वारा 12,000 शिक्षकों की, तो निश्चित रूप से दोस्तों ईडब्ल्यूएस के साथ भी कुछ ना कुछ तो अच्छा किया जा सकता है। तो दोस्तों इसी उम्मीद के साथ में लगातार गुहार लगा रहे हैं, पत्रों के माध्यम से भी, ज्ञापन के माध्यम से भी। और अब आगे क्या कंडीशन बनेगी ये तो मुख्यमंत्री जी और मंत्रिमंडल ही इसका निर्णय करेंगे और किस प्रकार से इनको मेरिट में वापस शामिल किया जाएगा। तो दोस्तों जो भी होगा आपको कंटिन्यू वीडियो के माध्यम से जानकारी मिलती रहेगी। ये लेटेस्ट एक अपडेट आई थी, इसलिए मैंने आप लोगों को इसके संबंध में जानकारी देना उचित समझा। दोस्तों मिलते हैं फिर से अगली वीडियो में नई जानकारी के साथ। चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें और वीडियो को अधिक से अधिक शेयर कर दें। धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।